और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala भी स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala बना है कद्दू के द्वारा तैयार पेठा, जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। हमने Kesaria Petha बनाया है, बनाने बहुत ईजी। इसकी आपने सब्जी बनाई होगी, इसको आप बड़ियों में यूज करे होंगे। एक बार इस तरह आप पेठा बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगने वाली रेसिपी। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए बहुत थोड़ी सामग्री जो इस तरह की है। ये हमने पेठे वाला कद्दू लिया है, जिसके द्वारा आज का पेठा बना के तैयार करेंगे। पूरी तरह से पका हुआ पेठा अगर आप लेंगे तो उसके द्वारा बहुत ही टेस्टी पेठा बन के तैयार होता है। और इस तरह आपको मार्केट में आसानी से किसी भी सब्जी की शॉप पे मिल जाता है। इसको लेने से पहले आप दो तीन बातों का विशेष ध्यान रखिएगा। जब भी पेठा बनाने के लिए आप कद्दू लीजिए तो पेठा पूरी तरह से पका हुआ होना चाहिए। ऊपरी वाला जो छिकला होता है वो थोड़ा सा सफ़ेद होता है और बिल्कुल भी ख़राब ना हो। इन छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो पेठा आपको सही से मिल जाएगा। और इस तरह पेठे को हमने दो हिस्से में कर लिया। दो हिस्से में करने के बाद इसको फाँक के रूप में तैयार कर लेते, जैसा मोटा पतला आपको बनाना हो। और इस तरह इसको काटने के बाद इसकी ऊपरी वाली छिकले को निकाल देते, साथ ही साथ इसके बीज वाले हिस्से को भी निकाल देते हैं। बीज वाले हिस्से को निकालने के साथ जो इसका मुलायम वाला होता है उसको भी निकाल लेते हैं। और इस तरह देखिए हमने इसको फाँक को पूरी तैयार करके रख लिया है। अब इसके छोटे बड़े साइज जैसा आप काटना पसंद करते हो उस तरह से इसके पीसेस काट लीजिए। और इस तरह हमने मीडियम साइज के पेठे के पीस निकाल लिए हैं। सारे पीस इस तरह हमने तैयार कर लिए। एक पीस ले लिया है और एक फॉक की सहायता से इसके अंदर होल कर लेते हैं। और इस तरह देखिए आप इसके अंदर अगर चारों तरफ से होल कर देंगे तो पेठा अंदर से पूरी तरह से जूसी बन के तैयार होगा। और इसी प्रोसेस के द्वारा पूरे पीस को हमने होल करके तैयार करना। अगर आप ऐसे नहीं करना तो आप जब फाँक के रूप में काटिए तो उसी के अंदर पूरा होल करके छोटे पीस में निकाल लीजिए। इस तरह से होल करते हुए हमने सारे पीस को तैयार कर लिया है। और तैयार करने के बाद इसको साइड में रख देते हैं। एक बर्तन ले लेते हैं जिसके अंदर हमने पेठे को भिगो के रखना है। एक भगोना ले लिया, इसके अंदर दो से ढाई लीटर तक पानी डाल दिया जिसके अंदर पेठा अच्छी तरह से डूबा रहे। आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने खाने वाला चूना लिया। ये आपको किसी भी पान की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। इसको इसके अंदर डाल देते हैं। डालने पर अच्छी तरह से मिला लेंगे और मिलने के बाद देखिए इस तरह से पानी तैयार हो गया। अब जो हमने कद्दू के पीस काट के रखे हैं, पूरे पेठे वाले कद्दू के पीस को इसके अंदर डाल देते। इसको आठ से दस घंटे के लिए एक प्लेट की सहायता से ढक के छोड़ देते हैं या फिर आप इसको पूरी रात के लिए रखे रहने दीजिए। और इस तरह देखिए रखे हुए लगभग आठ से दस घंटे हो गए हैं, पेठा पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब इसको हमने चार से पाँच पानी से अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लेना है। इसको हमने चूने के पानी भिगोया था, इसलिए धुलना बहुत ज़रूरी होता है। उसकी हल्की सी इसके ऊपर लेयर बन जाती है। और देखिए इस तरह हमने धुल के इसको साफ़ कर लिया। साफ़ होने के बाद इस तरह सारे पीस तैयार हो गए। गैस पर हमने पहले ही पानी रख दिया था, पानी गर्म हो रहा है। इन सारे पीसों को एक थाली के अंदर हम निकाल के रख लेते हैं। और इस तरह देखिए पानी गर्म हो गया है। खौलते हुए पानी के अंदर इन सारे पीसों को हमने डाल देना है।
गैस पे जो हमने पानी रखा था उबलने के लिए, हमने लगभग एक से डेढ़ लीटर पानी रखा था, जिससे पेठा उसके अंदर अच्छी तरह से डूबा रहे, इतना ही पानी हमने डालना है। और देखिए इसको ढक के करीब चार से पाँच मिनट तक दोबारा उबाल आने तक पका लेते हैं। और देखिए उबलते हुए लगभग पाँच मिनट हो गए, ढक्कन को हटा देते हैं और चलाते हुए इसको दस मिनट तक हमने पका लेना। और देखिए चलाते हुए पकते हुए लगभग दस मिनट हो गया है, इतना ही पेठे को हमने पकाना है। थोड़ा सा ये कच्चा रहे उतना ही पकाइएगा, क्योंकि जब इसको चीनी में डाल के पकाते हैं तो 10 से 12 मिनट हमने और पकाना रहेगा। पीस को हमने छान के निकाल के रख लेना है और इस तरह सारे पीस को हमने निकाल के रख लिया। इसी कढ़ाई के अंदर हम चीनी और पानी का सीरा बना के तैयार कर लेते हैं। 800 ग्राम हमने चीनी ली है और साथ ही साथ 200 से 250 एमएल पानी लिया है। इन दोनों को मिला के गैस पर रख देते हैं। आपको ड्राई वाला पेठा बनाना है तो आप उसी कद्दू के अंदर चीनी मिला के पका लीजिए। हमने थोड़ा सा जूसी वाला पेठा बनाया है, केसर वाला बनाया है। अब इसके अंदर करीब 10 से 12 केसर के धागे डाल देते हैं। अगर इसी समय आप डाल देंगे तो ये अच्छे से कलर भी छोड़ देता है, बहुत ही बढ़िया पेठा बन के तैयार होता है। और देखिए इस तरह उबलते हुए एक तार की चाशनी बन के तैयार होगी। अब इसके अंदर जो हमने पेठा तैयार करके रखा है, पूरे पेठे को इसके अंदर डाल देते हुए चलाते हुए करीब छः से आठ मिनट तक इसको हमने पका लेना है। और ये देखिए इस तरह छः से आठ मिनट हो गए पकते हुए। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। प्लेट की सहायता से इसको 10 से 12 घंटे के लिए दोबारा से हमने ढक के रख देना है। और ढक के रखने के बाद देखिए कितना बढ़िया इसका केसर का कलर आया है। पर अगर आप इस तरह से रखेंगे तो पेठा जो है चीनी का मीठापन सोख लेता है। और इस तरह देखिए पेठा जो है तैयार हुआ है। अभी दोबारा से इसको हमने फिर पका के तैयार करना है। गैस पे रख देते हैं, इसको चलाते हुए पका लेते हैं जब तक चीनी पूरी तरह से सूख ना जाए। जितना आप इसको ड्राई पकाना हो उसी हिसाब से पका लेते हैं। और इस तरह देखिए काफ़ी हद तक इसकी चीनी गाढ़ी हो गई। इसी तरह का हमने पका के तैयार करना था। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। चार मिनट तक इसको हमने और चला लेना है। और देखिए बढ़िया केसर वाला पेठा बन के तैयार हुआ। देखने में जितना अच्छा लग रहा है, यकीन मानिए दोस्तों खाने में इससे कहीं ज़्यादा टेस्टी पेठा बन के तैयार हुआ। इसको थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। ठंडा करने के बाद एक हमने थाली ले ली। थाली पर एक कटोरी रखी, ऊपर से छन्नी रख लीजिए जो भी आपके पास उपलब्ध हो, और उसके ऊपर एक एक पीस करके हम फैला देते हैं। पेठा बनाते समय कुछ बातों का आप विशेष ध्यान रखिए। जब भी आप कद्दू लीजिए तो पेठा पूरी तरह से पका हुआ हो। चीनी आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं और साथ ही साथ केसर हमने तब डालना है जब हम चीनी को पकाते रहे। उसके बाद उसका कलर बहुत अच्छा आता है। और इस तरह से देखिए इसके ऊपर हमने सारे पीस को फैला दिया है। इसको आप तीन से चार घंटे के लिए हवा वाले स्थान पर रख दीजिए या फिर आप इसको पंखे के नीचे रख सकते हैं। और इस तरह देखिए जूसी पेठा बन के तैयार हो गया केसर वाला। अगर रेसिपी अच्छी लगे दोस्तों, वीडियो पसंद आए जरूर लाइक करिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। अपने दोस्तों, मित्रों, यारों तथा अपनों साथ इस रेसिपी जरूर शेयर करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने केसर वाला पेठा बनाया तो आपको कैसा लगा। कीमती समय निकाल के हमारा वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala. बाय दोस्तों एंड टेक केयर।